नंबर 101 देखो क्या है, त्रिभुज के आधार की लंबाई 15 मीटर और ऊंचाई 12 मीटर है। एक दूसरी त्रिभुज का क्षेत्रफल इस त्रिभुज के क्षेत्रफल से दोगुना है तथा इस त्रिभुज के आधार की लंबाई 20 मीटर है। इस त्रिभुज की ऊंचाई क्या है हमें बताना। तो बड़े त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर 2 गुना छोटे त्रिभुज का क्षेत्रफल, तो आ गया 1/2। हमें निकालनी ऊंचाई, या तो लंब कह दो, तो ऊंचाई या लंब निकालनी है, और सूत्र होगा 1/2 लंब गुणा आधार, आधार है 20 बराबर 2 गुणा 1/2 गुणा 15 गुणा 12। 1/2 से 1/2 गई, 5 चौक 20, 5 तिया 15, 4 तिया 12, और ऊंचाई कितनी आ गई, ऊंचाई आ गई 3 तिया 9 दूनी 18 मीटर, जो भी है, ठीक है, करो। क्वेश्चन नंबर 102 है, किसी समांतर चतुर्भुज की एक भुजा 18 सेंटीमीटर लंबी है तथा इस भुजा के विपरीत भुजा से दूरी 8 सेंटीमीटर है। समांतर चतुर्भुज का हमें क्या बताना, क्षेत्रफल बताना। तो समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा भैया, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल जो एक भुजा की लंबाई दे रखी वो गुणा बीच की दूरी, और बीच की दूरी है 8, तो 18 8 144, 144 वर्ग सेंटीमीटर इसका आंसर बनेगा। 103 देख लो भाई क्या है, एक समांतर चतुर्भुज की संगत भुजाएं कितनी है, 30 और 14 मीटर लंबी है तथा इन भुजाओं के शीर्षों को मिलाने वाले विकर्ण की लंबाई 40 मीटर है। समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल बताना है। अब देखो कुछ स्थिति इस तरह से है इसकी, जो 30 है, ये 14 है और ये जो है वो 40 है, ठीक है। अब इस विकर्ण ने क्या करा, दो त्रिभुज बना दिए, एक त्रिभुज यो बना दिया, एक त्रिभुज यो बना दिया। अब अगर यो 30 है तो यो भी 30 है, यो 14 है तो यो भी 14 है। इसका मतलब अगर मैं समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालना हूं तो मैं लिख सकूं 2 गुणा त्रिभुज का क्षेत्रफल अब देखो इसमें A बराबर 30 लगा सकूँ मैं, B बराबर 14 लगा सकूँ, C बराबर 40 लगा सकूँ, तो S बराबर कितना हो जाएगा 30 14 40 बटे 2। 30 और 40 70 और 14 84 बटे 2 का मतलब 42। अब यह होगा 2 गुणा under root S into S minus A, S minus B, S minus C, तो 2 इंटू एस की वैल्यू 42 है, 42 में से पहले 30 घटाओ तो 12 बचेगा, 42 में 14 घटाओ 28 बचेगा, 42 में से 40 घटाओ 2 बचेगा। कितना आया भाई, 2 गुना। इसे लिखेंगे हम 14 तिया 42, 14 दूनी 28। अब क्या करा, देखो एक 14 बाहर आ गया, एक 2 बाहर आ गया, 12 तिया 36 का 6 बाहर आ गया, ठीक है। कुल मिलाकर 6 दूनी 12 और 12 दूनी 24, 24 की 14 में गुणा कर दो तो 14 चौका 56 का 6 का हासिल को 5 और 14 दूनी 28 और 5 33 वर्ग सेंटीमीटर होगा या मीटर होगा, क्या है, मीटर है। तो 336 वर्ग मीटर जो है किस ऑप्शन में है, ए ऑप्शन में, तो ए ऑप्शन इसका जो है सही जवाब बन जाएगा। 104 है, एक वर्ग तथा समचतुर्भुज एक ही आधार पर बने हैं, इनके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा। ये याद करने वाला क्वेश्चन है और इसे डायरेक्ट याद रखेंगे कि एक से बड़ा होगा। क्वेश्चन नंबर 105, एक समचतुर्भुज का क्षेत्रफल 144 वर्ग सेंटीमीटर है, इसके विकर्ण की लंबाई 18 सेंटीमीटर है, दूसरे विकर्ण की लंबाई बतानी। तो समचतुर्भुज का क्षेत्रफल 144 रखा वो है 1/2 D1 into D2 बराबर 144। अब एक जो विकर्ण दिया है इसने वो 18 दे रखा, दूसरा निकालना, 2 निम्मा 18 और 16 निम्मा 144, तो D2 बराबर 16 सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर 106, एक समचतुर्भुज के एक विकर्ण की लंबाई दूसरे विकर्ण की लंबाई के का 80% है, इस चतुर्भुज का क्षेत्रफल बड़े विकर्ण के क्षेत्रफल का कितना गुना है। तो बड़ा विकर्ण मान लो जो है वो x है, तो छोटा विकर्ण उसका 80% हो गया, x का 80%, तो 80/100, 20 चौक 80, 20 पंजे 100, मतलब 4x/5। ठीक है, आ रहा होगा यहाँ तक मैं समझ रहा, आ गया। अब देखेंगे समचतुर्भुज का क्षेत्रफल कितना आ गया, 1/2, D1 हो गया x, D2 हो गया 4x/5, 2 दूनी 4, तो आ गया 2/5 इंटू एक्स स्क्वायर। तो उसने पूछा था अब चतुर्भुज का क्षेत्रफल बड़े विकर्ण के वर्ग का कितने गुना है, तो वर्ग दो हो ही रहा, कितने गुना हो गया 2/5 गुना, और 2/5 किस ऑप्शन में है, बी ऑप्शन में। हाँ भाई, एक समचतुर्भुज की एक भुजा 5 सेंटीमीटर है और एक विकर्ण 8 सेंटीमीटर है, इसका क्षेत्रफल बताना है। देखो समचतुर्भुज है, इसका मतलब सारी भुजाएं बराबर है, ठीक है भाई। तो यहाँ पे यो जो भुजा दे रखी है 5 दे रखी, विकर्ण 8 दे रखा, विकर्ण 8 दे रखा, तो इसका मतलब यो रह जाएगा 4। अब यो विकर्ण बताओ कितना, और समचतुर्भुज के बारे में हमें पता है, नोट है पता है हमें क्या, सम चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समकोण पर काटते हैं। ठीक है भैया, तो इसका मतलब अगर मुझे यो निकालना तो यो x है, तो x² plus 4² बराबर 5 स्क्वायर, तो x² बराबर 5 5 25, 4 चौक 16, मतलब 9, तो x की वैल्यू आ गई 3। इसका मतलब विकर्ण का आधा 3 है। दूसरा विकर्ण देखना तो डबल कर दो, दूसरा विकर्ण हो गया 3 दूनी 6, समचतुर्भुज का क्षेत्रफल 1/2 D1 into D2, 1/2 D1 मतलब जो दे रखा है इसका एक विकर्ण दे रखा कितना 10, सॉरी 8, और दूसरा दे रखा आगे निकालना हमने 6, तो 2 चौक 8, 6 चौक 24, और ये सेंटीमीटर है तो वर्ग सेंटीमीटर हो जाएगा। करो जी, देखो भाई क्वेश्चन नंबर 108 क्या है, एक सम चतुर्भुज का परिमाप 52 मीटर है, छोटा विकर्ण 10 मीटर लंबा है, इसके बड़े विकर्ण की लंबाई क्या होगी। अब परिमाप दे दिया इसने, परिमाप दे दिया 52 मीटर, परिमाप हुआ 4 गुणा भुजा, बराबर 52, 13 चौका 52, तो जो भुजा है वो आ गई 13 मीटर है, तो मीटर आ गया, कोई बात नहीं। अब जो छोटा विकर्ण है वो है 10, इसका मतलब 10 यो वाला, तो यो कितना बचा 5, और यो भुजा आ गई 13। फिर वही बात है कि समचतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समकोण पर काट रहे हैं, तो इसे हमने x मान लिया, तो इसका मतलब क्या है कि x² plus 5 square बराबर 13 स्क्वायर, x square बराबर 13 का वर्ग 169, 5 का वर्ग 25, तो x² बराबर 144, तो x बराबर आ गया 12। तो बड़ा विकर्ण निकालना हमें, यो आया विकर्ण का आधा, तो क्या करना पड़ेगा, इसका डबल करना पड़ेगा, तो 2 गुणा 12, 12 दूनी 24 मीटर जो है बड़ा विकर्ण आ जाएगा। नंबर 109 देखो, एक समलंब चतुर्भुज की समांतर भुजाएं 1.5 मीटर और 2.5 मीटर लंबी है, इन भुजाओं के बीच की दूरी 6.5 मीटर है, सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल बताना है। तो समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल, समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या हुआ भैया, 1/2 समांतर भुजाओं का योग गुणा बीच की दूरी। अब 1/2 समांतर भुजाएं होगी, एक होगी 1.5 और एक होगी 2.5, मतलब 4 होगी टोटल, और गुणा 6.5। तो आगे भैया 1/2 गुणा 4 गुणा 6.5, 2 दूनी 4 और 13 दूनी सॉरी 6.5 दूनी 13, तो 13 वर्ग मीटर जो है इसका क्षेत्रफल बनेगा। और इसी सूत्र पर आधारित है क्वेश्चन नंबर 110, 110 भी इसी पर आधारित है। एक समलंब चतुर्भुज की समांतर भुजाओं का अनुपात 3:5 है और उनके बीच की दूरी 12 है, सम मतलब चतुर्भुज का क्षेत्रफल 384 है, तो छोटी भुजा हमें बतानी है। तो समलंब का क्षेत्रफल बराबर कितना है, 384 वर्ग सेंटीमीटर। 1/2 समांतर भुजाओं का योग। अब देखो इसमें जो अनुपात है 3:5 है, तो ये हो गया 3x plus 5x, और बीच की दूरी जो है वो कितनी है, वो 12 है, बराबर 384। तो 2 6 12, 6 6 36, 6 चौक 24, 5 और 3 8, बराबर 64, 8 8 64, तो x का मान आ गया 8। हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए छोटी भुजा।
बराबर हो गया 3x, या 3 गुणा 8, 3 8 है 24, 24 सेंटीमीटर जो है इसका जवाब बनेगा। करो 111, क्वेश्चन नंबर 111 क्या है? एक घोड़ा 40 मीटर लंबे और 24 मीटर चौड़े आयताकार घास के मैदान के एक कोने पर गाड़ी गई खूंटी से 14 मीटर लंबी रस्सी से बंधा है। घोड़ा खेत के कितने भाग को चर सकता है? अब यो एक आयत है, ठीक है, जिसकी लंबाई जो है वो 40 मीटर है और जो चौड़ाई है वो 24 मीटर है। अब यहाँ एक खूंटा गाड़ दिया, 14 मीटर लंबी रस्सी है, तो ज़्यादा से ज़्यादा घोड़ा जो है ऐसी तो घूम सका है 14 मीटर तक, यहाँ से यहाँ तक की इसकी 14 मीटर लंबी रस्सी है। तो ये चौथाई हो गया। अगर मैं इसे पूरा घुमाऊँ तो एक वृत्त बनेगा। तो यो इसका जो क्षेत्रफल है, ठीक है, जो किसका क्षेत्रफल पूछ रहा, जो कह रहा घोड़ा खेत के कितने क्षेत्रफल का घास चर सकता है, तो घोड़े द्वारा चरे खेत का क्षेत्रफल 1/4 पाई are square, पाई का मान 22/7, आर 14 है, तो 7 दूनी 14, 2 दूनी 4, 2 सत्ते 14, 22 सत्ते 154 और 154 मीटर स्क्वायर जो है इसका क्या बनेगा भैया, क्षेत्रफल बन जाएगा। देखो भाई क्वेश्चन नंबर 112 क्या है, एक समबाहु त्रिभुज ABC के परिवृत्त की त्रिज्या आर है, कोण ए कोण बी कोण सी के अर्धक AD BD CD बिंदु डी पर मिलते हैं। AD को मिलाकर नीचे बढ़ाया गया है जो BC को ई पर काटता है। AD बराबर BD बराबर CD बराबर RK है, तो क्षेत्रफल जो है कौन सा कथन सत्य है ये बताना। तो देखो भैया, जो एक त्रिभुज है और इसका यो परिवृत्त हो गया, हमने इसे बढ़ाया तो ई पे मिला और यहाँ पर डी है, ठीक है, तो यो यहाँ पे और ये यहाँ पे मिला दिया हमने। अब देखो, चाहे मैं यहाँ से इसकी बात करूँ, चाहे मैं यहाँ से इसकी बात करूँ, चाहे यहाँ से इसकी बात करूँ, सारी की सारी त्रिज्याएं जो इसने कह भी रखी सब आर हैं। और जो त्रिभुज का क्षेत्रफल हो त्रिभुज ABC है, ABC लिखना चाहो लिख लो, नहीं तो त्रिभुज का क्षेत्रफल 1/2 लंब गुणा आधार। अब लंब गुणा आधार लिखेंगे तो ये हो जाएगा BC गुणा AE। भाई BC आधार है और AE जो है वो लंब है। अब BC जो है वो डबल है BE का, और जो AE है वो बनेगा AD plus DE, AD plus DE, 2 से 2 गया। अब BE क्या बनेगा भाई, BE बनेगा BD के वर्ग में से AD DE का वर्ग घटाना पड़ेगा, अंडर रूट में वो भी, ठीक है जी। अंडर रूट में हो जाएगा क्या, ये हो जाएगा R square minus DE का होल स्क्वायर, और यहाँ हो गया AD जो है वो R है और DE का कुछ नहीं कर सकते, DE DE है। इसमें हमने क्या करा, वर्गांतर लगा दिया, एक बार जोड़ दिया एक बार घटा दिया, इसका कुछ नहीं हुआ। इन दोनों के आधार बराबर है, घातों को जोड़ दो तो R plus DE की पावर एक और आधी होगी 1.5, और यही इसका जो है वो क्षेत्रफल बनेगा। R plus DE की पावर 3/2 और R minus DE की पावर 1/2। देख सकते हो किस ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में है। या के पीछे लिखे हुए तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। यह क्या है, एक समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक भुजा 8 सेंटीमीटर लंबी है। इस त्रिभुज के परिवृत्त तथा अंतर्वृत्त के बीच का क्षेत्रफल कितना होगा। तो समबाहु त्रिभुज है जिसकी प्रत्येक भुजा जो है वो कितनी है, 8 सेंटीमीटर लंबी है। तो सबसे पहला काम होगा हमारा ऊंचाई निकालना। तो ऊंचाई होगी अंडर रूट 3/2 इंटू भुजा, और भुजा है 8, तो 2 चौक 8 मतलब 4 अंडर रूट 3 जो है इसकी क्या है, ऊंचाई है। अब अगर हमें निकालनी है परिवृत्त की त्रिज्या तो ये ऊपर वाली है, और अंतर्वृत्त की त्रिज्या निकालनी तो नीचे वाली है। और अगर ऊपर वाली, इनका अनुपात हुआ 2:1, तो अगर ऊपर वाली निकालनी तो 4 अंडर रूट 3, ठीक है, और बटे 2 और 1 3, और गुणा लिख देंगे हम 2, मतलब 2/3 तो ऊपर वाली है, और नीचे वाली की बात करेंगे तो वो 1/3 रह जाएगी, कुल ऊंचाई का वो 1/3 रह जाएगी। हमें चाहिए इनके क्षेत्रफलों का अंतर, क्षेत्रफलों का अंतर हो गया pi r square minus small r square. Pi का मान 22/7, आर देख लो भैया यो है, तो 4 अंडर रूट 3 गुणा 2/3 का होल स्क्वायर, 4 अंडर रूट 3 बटे 3 का होल स्क्वायर, ठीक है भैया। ये आ गया 22/7, यो आया तुम्हारा 4 दूनी 8, 8 बटे 64 और 64 तिया कर दो, 64 तिया 192 बटे 3 तिया 9, ये हो गया। नहीं भाई 4 दूनी 8, 8 बटे 64, हाँ ठीक है, और 64 तिया 192 और यहाँ हो गया 4 चौक 16 तिया 48 बटे 9। अब सारे को हल करें तो कितना बनेगा भाई, 22 बटे 7 गुणा 12 में से 8 गए 4 और यहाँ पे 8 में से 4 गए 4, यो 1 बटे 9। तो कितने बार कटेगा, 16 बार कटेगा, 16 निम्मा 144, 16 दूनी 32, 3, 16 दूनी 32 और 3 35 बटे 7, 7 पंजे 35, 50 सही 2 बटे 7, 50 सही 2 बटे 7 जो है इसका kshetrafal बनेगा सेंटीमीटर स्क्वायर, 50 सही 2 बटे 7 दूसरे ऑप्शन में है। करो भाई। 114 क्वेश्चन क्या है, किसी त्रिभुज के प्रत्येक शीर्ष बिंदु से उसके सम्मुख भुजा के समांतर एक रेखा खींची जाती है। इस प्रकार बने त्रिभुज की परिमिति का प्रारंभिक त्रिभुज की परिमिति से क्या अनुपात है ये बताना। देखो ये एक त्रिभुज है, इसकी शीर्ष भुजा से हमने लंब डाल दिया, ठीक है, आ गया। एक यो है तो इसकी शीर्ष भुजा से लंब डाल दिया, यो आ गया। एक इसी तरह से यो बनेगा। तो अगर हम बात करें तो यो जो है अगर मध्य बिंदु मिल रहा है यो इसका आधा है, यो जो है अगर मध्य बिंदु मिल रहा तो यो इसका आधा है और यो इसका आधा है, ठीक है जी। अगर जो अनुपात की बात करें तो इसका मतलब यो भुजा अगर 2 है तो यो तो 1 होगी, तो परिमाप भी आधा ही हो जाएगा। तो कुल मिलाकर बड़े और छोटे त्रिभुज के परिमाप का अनुपात भी वही होगा जो त्रिभुज की भुजाओं का अनुपात होगा, और वो है 2:1। तो इस तरह से तुम्हारा kshetrafal हो गया समाप्त।